Hello and welcome to the studio traders. SRF को आज के दिन हमने ट्रेड किया था एंड हमारे एक स्टूडेंट्स हैं सौरभ, उन्होंने हमें इस स्टॉक को रिकमेंड किया था कि जो भी लेवल अभी हम आपको बताएंगे उस लेवल के ऊपर हम इसके अंदर अपनी पोजीशंस को देख सकते हैं। सो तुरंत ही ये स्टॉक हमने आप लोगों के साथ भी शेयर कर दिया था। आज काफ़ी अच्छा मोमेंटम एसआरएफ ने दिया था हमको। इस स्टॉक के साथ एमएनएम को हमने आप लोगों के साथ शेयर किया था जिसने करीब वन परसेंट के आसपास का मोमेंटम दिखाया। और थर्ड स्टॉक था जिंदल स्टील। जिंदल स्टील ने दो परसेंट से ज़्यादा का मोमेंटम दिखाया। हालांकि आज पूरे दिन मार्केट अपसाइड में रही है, बट मॉर्निंग में दस बजे के आसपास नहीं मालूम था कि प्राइस इतना अपसाइड में चला जाएगा, लेकिन हमने जो स्टॉक जिन लेवल से बाई करने के लिए दिए थे उन स्टॉक्स ने अच्छा मोमेंटम दिखाया। आज के दिन में क्या है, एसआरएफ के अंदर ओवरऑल जैसे डे टाइम फ्रेम पर जब आप दे-, हम देखेंगे एसआरएफ को, तो देखिए इसके अंदर ये जो ग्रीन कैंडल है ना, इसका जब आप हाई मार्क करोगे तो देखिए आज इसने इस ग्रीन वाली कैंडल के हाई के ऊपर जाकर के क्लोजिंग दी थी विद volume, एंड volume के ब्रेकआउट्स काफ़ी अच्छे दिखाई पड़े। और जैसे कि प्राइस ने आज मोमेंटम में दिखाया था लोअर टाइम फ्रेम में, ये देखिए ओवरऑल ये पूरी एक रेंज बन गई है। प्राइस पिछले पाँच दिन से हमारे इस लेवल, इस रेंज के अंदर ही ट्रेड कर रहा है और आज इसने अचानक से ब्रेकआउट दे दी। पूरी साइड में देखिए मार्केट एक रेंज के अंदर घूम रही है ना। और जैसे ही प्राइस ने हमारी इस ट्वेंटी थर्ड अगस्त की कैंडल के ऊपर जाकर के जैसे मोमेंटम देखा, एक अच्छा मूव दो परसेंट से ज़्यादा मोमेंटम दिखाई दिया। अभी फाइव मिनट में जब इसको देखेंगे हम तो देखिए प्राइस एग्जैक्ट एग्जैक्ट उसी लेवल, उसी सपोर्ट से अपसाइड की तरफ गया और वहाँ से इसने क-, करीब तेरह, चौदह, पंद्रह हज़ार रुपये का प्रॉफिट हमने एसआरएफ के अंदर से निकाला। अभी ट्रेड बुक ओपन कर लेते हैं, लॉगिन करते हैं इसके अंदर जल्दी से। सो एस्प्रेसो प्री लॉगिन ही है, वन क्लिक में लॉगिन हो जाता है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग देखते हैं अपनी पोजीशन बुक देखेंगे। पोजीशन बुक में ओवरऑल देखिए fifteen thousand four hundred and fifty rupees का प्रॉफिट और कुछ ब्रोकरेज हमारी कटेगी चार सौ, साढ़े तीन, चार सौ रुपये के आसपास ब्रोकरेज आती है वो, तो कुल मिलाकर के पंद्रह पंद्रह हज़ार के करीब, अ, मिलेगा आज के रेट से हमको। तो एक अच्छा काफ़ी डिसेंट सा प्रॉफिट हमारा आज के दिन का रहा। और आज की तो मार्केट ऐसी थी, आप किसी भी स्टॉक हो या निफ्टी हो या banknifty हो, किसी भी स्टॉक को कहीं से भी बाई कर दो आपको देगा वो प्रॉफिट। ये ऑर्डर बुक है अपनी, ओवरऑल देख सकते हो आप थ्री हंड्रेड क्वांटिटीज़ के साथ हमने ये ट्रेड अपना Execute किया था। रिफ्रेश कर लेते हैं इसको एक बार फिर से। ओके, सो थ्री हंड्रेड क्वान्टिटी से बाई जो हमने इसके अंदर अपना किया था seven four eight six point five zero पर हमने बाई किया था। स्टॉप लॉस टू फोर सेवन सिक्स पर हमारे स्टॉप लॉस लगे थे। एंड, uh, जो हमने इसके अंदर टारगेट बुक किए थे अपने टू फाइव थ्री एट पर हमने टारगेट्स बुक किए थे। तो बाइंग प्राइस हमारा था टू फोर एट सिक्स एंड बाकी ओवरऑल आप देख सकते हो। पोजीशन बुक में वापस से चलते हैं एंड फिफ्टीन के के अराउंड का प्रॉफिट अपने टेलीग्राम चैनल के थ्रू हम लगातार आप लोगों के साथ अपडेट कर रहे थे इन स्टॉक्स के ऊपर जो भी अपना व्यूज़ वगैरह था। सो अभी अपनी <laughs> ट्रेड बुक को बंद करते हैं और वापस चलते हैं charts के ऊपर, और चार्ट पर एक एक चीज़ समझने की कोशिश करेंगे कि आज एसआरएफ को लेकर के क्या एक पॉइंट ऑफ व्यू हमारा क्या था और के दे देने के बाद इस स्टॉक में क्या किस तरह के मोमेंटम एक्सपेक्ट कर रहे थे। तो आइए शुरू करते हैं। स्टॉक चाहे जैसा भी चला हो, हालांकि मोमेंटम तो अच्छे ही आए थे, लेकिन ये अच्छा लगता है कि जो अपने स्टूडेंट्स हैं फिर आप जिनको बताते हैं समझाते हो, वही अगर आपको स्टॉक्स निकाल करके दें तो इससे एक तो हमें भी हेल्प हो जाती है कि हमें अपना एफर्ट नहीं लगाना पड़ता। हालांकि रोज़ रोज़ ऐसा नहीं होता है, आज ये स्टॉक हमें दिया तो हमारा भी मन हुआ कि हम इसको ट्रेड कर सकते हैं, एक सही लेवल एक सही प्राइस पर है। और जब स्टॉक इतना अच्छा चले तो मज़ा आता है, लिटरली हम बता रहे हैं कि बहुत मज़ा आया एस आर एफ को ट्रेड करते हुए। बहुत अच्छा स्टॉक ने मोमेंटम दिखाया। जितनी भी मार्किंग्स है हमारी स्ट्रेस टारगेट था, जितनी मार्किंग्स हैं टेन मार्किंग्स हैं अराउंड, volume को ऑफ कर देते हैं और सीधा हम लोग एक काम करते हैं ना, डे टाइम फ्रेम पर चलते हैं। अभी डे टाइम फ्रेम पर चलने से पहले एक चीज़ आप बस ये समझ लीजिए, जो कि अभी ऑलरेडी हमने आपको बताई ही है, कि प्राइस हमारा हमारे एक लेवल के अंदर है। आपने देखा होगा एक हमने फेल्ड मदर ब्रेकआउट का स्ट्रक्चर आपको समझाया था, एक पूरा फुल लेंथ वीडियो हमने इसके ऊपर डिस्कशन किया था आपसे, क्या होता है उसके अंदर। तो जैसे कि ये मदर कैंडल्स फॉर्म हो रही है, है ना, प्राइस हमारा हमारी इस कैंडल की रेंज के नीचे चला गया, तो इसके नीचे आकर के जब प्राइस हमारा ट्रेड कर रहा है, बट अगेन क्या हो रहा है कि प्राइस वापस हमारा हमारी रेंज के अंदर चला गया और एक फेल ब्रेकआउट दिखा देने के बाद, जैसे कि ये वाला मेरा एक फेल ब्रेकआउट है और फेल ब्रेकआउट दिखा देने के बाद में प्राइस ने यहाँ से मोमेंटम दिखाया और फिर ये अपसाइड की तरफ चला गया। तो हुआ क्या कि आज जब हम इसको देख रहे थे ट्रेड करने के लिए तो प्राइस हमको एग्जैक्ट कहाँ पर मिला, हमें हमारे रेजिस्टेंस लेवल पर। अब जब प्राइस का ये जो रेजिस्टेंस लेवल है ना, ये इतना क्रूशियल लेवल था कि स्टॉक को देखते ही मन हुआ कि नहीं इसको ट्रेड कर देना चाहिए, बिकॉज प्राइस हमारा हमारे इस लेवल के ऊपर में जाकर के इसने ओपनिंग दी, 915 की कैंडल ने एक पूरी रेंज बना दी और इस रेंज के ऊपर हमने इस स्टॉक को ट्रेड कर दिया। और साथ ही साथ अभी हमने बताया आपको कि अपने ग्रुप में भी शेयर किया था और सिर्फ और सिर्फ इसके अंदर हम लोग बाइंग देखते, शॉर्ट सेलिंग देखनी नहीं थी, बिकॉज पूरी तरह से जो मोमेंटम से हमने देख रहे थे वो बाइंग के ही थे। तो ये तो ड्राइंग की बात हो गई, ड्राइंग्स को रिमूव करते हैं और चलते हैं स्टॉक्स पर। अभी देखिए यहाँ पर ये वो ग्रीन कैंडल है। अब इस ग्रीन कैंडल के हाई को जब आप मार्क करोगे तो देखिए क्या कर रही है मार्केट हमारे, इसलिए हाई और लो, लो दोनों को मार्क करते हैं। यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है कि प्राइस ने एक हाई बनाया और इस हाई के अंदर प्राइस हमारा एक दो तीन दिन तक लगातार इसने ट्रेड किया। अब यहाँ पर क्या हुआ कि इसने एक फेल ब्रेकआउट दिखाया था, बट प्राइस हमारा अंदर चला गया, रेंज के अंदर चला गया और यहाँ से हाई मोमेंटम अपसाइड की तरफ। अब हुआ क्या, ऐसा हर बार नहीं होता है, बट आज के स्ट्रक्चर्स अगर देखिए आप लोअर टाइम फ्रेम पर जाकर के देखोगे फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर, तो फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर यहाँ पर प्राइस हमारा एग्जैक्ट two four four three point four five के लेवल से अपसाइड की तरफ गया, मतलब यहाँ से सपोर्ट लेकर के ऊपर की दिशा में गया। और यहाँ ये वाली जो कैंडल थी हमारी 1035 की कैंडल, 935 की कैंडल, 935 की कैंडल के ऊपर बाई करना था। तो जैसे ही प्राइस हमारा अप साइड की तरफ निकला, जैसे ही प्राइस अप साइड की तरफ निकला, यहाँ देखिए हुआ क्या है कि एक तो 915 की कैंडल बनी है ना, अब 915 की कैंडल के ऊपर हमारा प्राइस क्लोज नहीं कर पा रहा है, बार बार ये ऊपर की तरफ जा रहा है और नीचे गिर रहा है, बार बार ये ऊपर की तरफ जा रहा है और नीचे गिर रहा है, यहाँ देखिए है ना, फिर ये ऊपर की तरफ जा रहा है, फिर नीचे गिर रहा है। ये वाली जो कैंडल थी अपनी 940 की, इसने क्लोजिंग कर दी और इस क्लोजिंग के बाद प्राइस सीधे अप साइड की तरफ ही रहा है, ये नीचे नहीं गिरा। कि चूंकि जब हमें Trade Execute करना है तो कहीं ना कहीं से हमें trend आइडेंटिफिकेशन चाहिए होता है। कुछ मेथड्स हैं अपने पास जैसे हम लोग अपना trend आइडेंटिफाई करते हैं, जैसे कि प्राइस अप साइड की तरफ क्लोज नहीं कर रहा, यहाँ पर जाकर के इसने क्लोजिंग कर दी। वॉल्यूम्स के कुछ स्ट्रक्चर्स होते हैं और उन volume स्ट्रक्चर्स का यहाँ पर हमने अपना यूज़ किया। हुआ क्या कि जैसे ही प्राइस ने क्लोजिंग किया, इसने अपनी एक रेंज बना दी, मतलब 915 का हाई और प्लस क्लोजिंग, इन दोनों ने मिलकर के एक रेंज बना दी। और जैसे ही प्राइस ने हमारे इस वाले लेवल को और नाइन थर्टी, अ, 935 की कैंडल के हाई के ऊपर जैसे ही ये निकला, यहाँ से हमने अपना Trade Execute कर दिया। हालांकि हमारा ये एक एग्रेसिव ट्रेड, ये हमारा स्टॉप लॉस था two four, अ, two four seven six, ये वाला एरिया, हाँ ये एग्जैक्ट हमारा स्टॉप लॉस बना था, एक रुपये का फ़र्क है। तो ये पूरा एक जो स्विंग एरिया था ये हमने इसको अपना स्टॉप लॉस एरिया बना दिया। और एंट्रीज जो हमने अप साइड की तरफ की थी 2485 पर हमारी एंट्रीज थी। अब अगेन जब हम इसको डे टाइम फ्रेम पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको देखिए दो दिन मिलेंगे हाई टाइम फ्रेम पर। करंट प्राइस पर आते हैं यहाँ पर, एक तो ये वाली कैंडल है ना, इस कैंडल के हाई पर एक रेजिस्टेंस लेवल था। प्राइस ने हमारे इस रेजिस्टेंस लेवल पर आकर के देखिए क्या किया था, एक रिजेक्शन दिखाया था। अभी हमने आपसे कहा था ना कि ये हमारा स्ट्रेस्ड टारगेट था। यहाँ पर जैसे ही प्राइस आया, क्योंकि मोमेंटम आ जाने के बाद में देखिए यहाँ से प्राइस ने क्या किया, एक हाई को ब्रेक किया। इस जगह पर जो स्ट्रक्चर्स बने थे बिल्कुल भी सिग्नल हमें ऐसा नहीं मिल रहा था कि प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिर जाएगा, तो गिरा ही नहीं वो। और यहाँ से फिर सीधे हमारा प्राइस अप साइड की तरफ चला गया, ये ऊपर की दिशा में चला गया और इसने काफ़ी अच्छा मूवमेंट हम लोगों को दिया। तो यहाँ पर हमें एक्चुअली टारगेट्स अपने बुक करने थे, बट प्राइस जब अप साइड की तरफ गया तो यहाँ आके हमने अपने प्रॉफिट्स को बुक कर लिया। तो एग्जैक्ट जो आज की नाइन फिफ्टी, अ, नाइन ट्वेंटी फाइव की कैंडल जो क्लोज हुई है ना, उसी प्राइस पर क्लोज हुआ। तो <laughs> ओवरऑल ये अपनी एनालिसिस थी आज की एस आर एफ को लेकर के। आई होप कि आपने अब कुछ ना कुछ समझने की कोशिश की होगी। इसके अंदर हमने बेसिकली हमने इसके ऊपर डिस्कशन क्या किया है कि डे टाइम फ्रेम पर हमने कैसे रीड किया, एक रेंज के अंदर प्राइस रुका हुआ है, एक रेंज के अंदर प्राइस हमारा फंसा है और इस रेंज के बाहर जैसे ही प्राइस निकला हमने इसको पकड़ लिया है ना। यहाँ पर देखिए सिंपली कुछ, कुछ नहीं करना, कोई एडवांस एनालिसिस नहीं, कोई कुछ नहीं। प्राइस हमारा हमारे एक लेवल के अंदर है। अब अगर इसको नीचे गिरना है, अगर इसको नीचे की तरफ गिरना है तो ये गिर जाना, बट प्राइस यहाँ पर क्या क्या रहा है कि एक फेल ब्रेकआउट इसने दिखा दिया, फिर प्राइस हमारे रेंज के अंदर और कल फिर से यहीं पर आकर के क्लोज हो गया। और जब हमने इस कैंडल ट्वेंटी थर्ड का हाई मार्क किया तो प्राइस हमारे लेवल के ऊपर मिल गया हमको।
काफ़ी अच्छे हमें संकेत मिल रहे थे यहाँ पर Trade Execute करने के, सो हमने अपना ये Trade Execute कर दिया और लोअर टाइम फ्रेम के स्ट्रक्चर्स हमने आपको बताई है। तो आई होप कि सारी चीज़ें आपको समझ में आएंगी और जितने अपने प्रॉफिट्स वगैरह। और हाँ, लास्ट सेशन में हमने शायद संडे को अपने पी एन एल आप लोगों के साथ शेयर किया था, वो संडे का वीडियो उसको ज़रूर देख लीजिएगा, कुछ ना कुछ उससे आपको बूस्टअप मिलेगा, कुछ एनर्जी आएगी। तो वो वीडियो का लिंक भी हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, आप लोग उसको देखिएगा। प्लस ये जितने भी डेली हम Trade Execute करते हैं ना, इसको एनालाइज किया कीजिए, जितना हो सके मार्केट को समय दो, जितना हो सके प्रैक्टिस करो। थैंक्स एंड अब हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट trading सेशन में, यानी अच्छा कल तो मार्केट क्लोज है, परसों के दिन। Okay, thanks and we will meet again.